हेलो बच्चों, आज हम लोग मराठी सुलभ भारती इयत्ता चौथी का लेसन नंबर अठारह Majha Anubhav इसको स्टडी करेंगे। Majha Anubhav यानी मेरा एक्सपीरियंस। तो इसमें एक लड़की है, वो अपना एक्सपीरियंस बता रही है। तो चलो इसको रीड करते हैं। ऐका, पहा व वाचा। ऐका यानी सुनो, पहा यानी देखो, वाचा यानी रीड करो। तो ये एक पिक्चर स्टोरी है, पिक्चर्स दिए हैं और पिक्चर्स के नीचे सेंटेंसेस लिखे हुए हैं। तो पहले पिक्चर में हमको क्या दिख रहा है, दो लड़कियां हैं, वो किसी के घर की तरफ जा रही है। उनके हाथ में, एक लड़की के हाथ में फूल है, एक लड़की के हाथ में फल है। तो क्या लिखा है नीचे, चंदन माझा व सुमाचा मित्र आहे। चंदन मेरा और सुमा का दोस्त है। तो मेरा कौन कह रही है लड़की, इसमें से एक लड़की का नाम है रेहाना, उसका ये एक्सपीरियंस है। तो माझा ये कौन है, रेहाना, और सुमा ये दूसरी लड़की उसके साथ में है, ये सुमा है। और चंदन उनका दोस्त है जिसका ये घर है, जिसको देखने वो लोग जा रहे हैं। तो क्यों देखने जा रहे हैं उसको, तो आजारी पडला म्हणून आम्ही त्याला भेटायला निघालो। तो वो बीमार पड़ गया था, आजारी बीमार, म्हणून इसलिए आम्ही त्याला भेटायला निघालो, हम उसको मिलने के लिए जा रहे हैं। अभी सेकंड पिक्चर में ये लोग देखो वो उसके पास पहुंच गए हैं। तो नीचे क्या लिखा है, आम्ही त्याच्या घरी पोहोचलो, हम उसके घर पे पहुँचे। आम्ही त्याला फळे दिली, फुले दिली। तो हमने उसको फ्रूट्स दिए और फ्लावर्स दिए। दिख रहा है यहाँ पर पिक्चर में ये लोग दोनों उसको दे रहे हैं। फिर अभी ये नेक्स्ट पिक्चर में क्या है, काळजी घे, वेळेवर औषध घे, सुमा म्हणाली। सुमा ने उसको क्या कहा, काळजी घे, काळजी घे यानी अपना ध्यान रख, वेळेवर औषध घे यानी टाइम से बराबर दवाई खा, औषध दवाई। ये सुमा है जो उसको हाथ दिखा के बात कर रही है। अभी नेक्स्ट पिक्चर में रेहाना उसको बोल रही है, तू लवकर बरा हो, मग आपण खेळू, मजा करू, मी म्हणाली। तू जल्दी अच्छा हो जा, लवकर यानी जल्दी, मग आपण खेळू, उसके बाद हम लोग खेलेंगे, मजा करू, मजा करेंगे, मी म्हणाले। मी कौन है इसमें, रेहाना। रेहाना अपना एक्सपीरियंस बता रही है, इसके लिए मी म्हणाले यानी रेहाना म्हणाली। ये दूसरी लड़की रेहाना है। अभी नेक्स्ट पिक्चर में क्या क्या दिया है, चंदन म्हणाला, रेहाना, सुमा, तुम्हाला भेटून मला आनंद झाला, आता मला बरं वाटतंय। अब चंदन उनसे क्या कह रहा है कि रेहाना, सुमा, तुम्हाला भेटून मला आनंद झाला, तुमसे मिलकर मुझे बहुत खुशी हुई। भेटून मिलकर, आनंद खुशी। आता मला बरं वाटतंय, अब मुझे अच्छा लग रहा है।
तो अब ये लास्ट पिक्चर में ये दोनों जा रहे हैं, बाय कर रहे हैं। तो क्या कह रहे हैं वो लोग? चंदन ने आमचे आभार मानले। चंदन ने हमारा शुक्रिया अदा किया। निघताना चंदनचा चेहरा हसरा दिसत होता। तो हम लोग जब जा रहे थे तो चंदन का चेहरे पे मुस्कुराहट थी, अच्छा खुशी वाला उसका चेहरा दिख रहा था। हे पाहून आम्हाला आनंद झाला। ये देखकर हमको बहुत खुशी हुई। आम्हाला यानी किसको? सुमा को और रेहाना को। आनंद झाला, बहुत खुशी हुई। तो ये छोटा सा लेसन था। ये लड़की रेहाना और सुमा, इन्होंने अपना एक्सपीरियंस बताया है। ये चंदन उनके दोस्त से मिलने के लिए गए थे। अभी हम लोग इसके question and answers देख लेंगे। प्रश्न एक, कोण म्हणाले ते लिहा। किसने कहा ये लिखो। अ, काळजी घे, वेळेवर औषध घे, अपना ध्यान रख और टाइम से दवाई खा। ये किसने कहा था? उत्तर, सुमा म्हणाली, सुमा ने कहा था। आ, तू लवकर बरा हो, तू जल्दी से अच्छा हो जा। ये किसने कहा था? उत्तर, रेहाना म्हणाली, रेहाना ने ऐसा कहा था। ई, आता मला बरा वाटतंय। ये किसने कहा था? अब मुझे अच्छा लग रहा है। उत्तर, चंदन म्हणाला, चंदन ने कहा था ऐसा। प्रश्न दोन, सांगा, कहो। अ, चंदनला आनंद का झाला? चंदन को खुशी क्यों हुई थी? उत्तर, रेहाना आणि सुमा चंदनला भेटायला आले म्हणून चंदनला आनंद झाला। रेहाना और सुमा चंदन को मिलने के लिए आए थे, इसलिए उसको खुशी हुई थी। आ, मी हा शब्द कोणासाठी आला आहे? मी ये वर्ड किसके लिए आया है? उत्तर, मी हा शब्द रेहानासाठी आला आहे। मी ये वर्ड रेहाना के लिए आया है। रेहाना अपना एक्सपीरियंस बता रही है। ई, आम्ही हा शब्द कोणासाठी आला आहे? आम्ही ये वर्ड किसके लिए आया है? उत्तर, आम्ही हा शब्द रेहाना आणि सुमासाठी आला आहे। आम्ही ये वर्ड रेहाना और सुमा के लिए आया है। अभी प्रश्न तीन, तुमचा मित्र मैत्रीण आजारी पडला किंवा पडली तर तुम्ही काय कराल? तुम्हारा दोस्त या सहेली बीमार अगर पड़ गया या पड़ गई तो तुम क्या करोगे? उत्तर, माझा मित्र आजारी पडला तर मी त्याला डॉक्टरांकडे घेऊन जाईल। मेडिकल स्टोअरवरून त्याच्यासाठी औषधे घेऊन येईल। त्याची खूप काळजी घेईल। मैं उसको डॉक्टर के पास लेके जाऊंगा और मेडिकल स्टोर से उसके लिए दवाई लाऊंगा और उसका बहुत ख्याल रखूँगा। तो आप और भी कुछ लिख सकते हैं इसमें।
अभी प्रश्न चार, घटनाक्रमानुसार खालील वाक्यांचा क्रम लावा, वाक्यासमोर क्रमांक लिहा। अभी ये स्टोरी में कैसा, कौन सी चीज़ पहले हुई, कौन सी चीज़ बाद में हुई, ये लोग ने आगे पीछे लिखा है। तो स्टोरी में कैसा क्रम से वो हुआ, किस ऑर्डर में हुआ, वो हमको आगे ब्रैकेट में वन टू थ्री फोर ऐसा लिखना है। तो इसके अंदर बहुत सारे सेंटेंस दिए हुए हैं। तो इसमें से सबसे पहले क्या हुआ था? चंदन माझा आणि सुमाचा मित्र आहे। चंदन मेरा और सुमा का मित्र है, ये सेंटेंस सबसे पहले आया है स्टोरी में। तो यहाँ लिखेंगे एक। उसके बाद तो आजारी पडला, वो बीमार हो गया, ये सेंटेंस इसके बाद आया है। तो इसके आगे लिखेंगे दोन। आम्ही त्याच्या घरी गेलो, हम लोग उसके घर पर गए, तो ये है तीन। आम्ही त्याला फळे दिली, फुले दिली, हमने उसको फ्रूट्स दिया और फ्लावर्स दिए, ये है चार। चंदन ने दोघींचे काळजी घे, वेळेवर औषध घे, सुमा म्हणाली। सुमा ने उससे कहा कि अपना ध्यान रख और टाइम से दवाई खा, तो ये है पाँच। और लास्ट में क्या है? चंदन ने दोघींचे आभार मानले, चंदन ने दोनों को थैंक यू कहा, तो ये लास्ट है सहा। तो इस क्रम में ये सेंटेंसेस आए हैं। तो यहाँ ये question answers ख़त्म हो गए बच्चों। इसको अच्छे से अपने बुक्स में लिख लो। नेक्स्ट वीडियो तक बाय बाय।